स्टार्ट। मृतक नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी जोधपुर में तृतीय वर्ष का 21 वर्षीय छात्र था, जो याची का इकलौता पुत्र था। दिनांक 13 अगस्त 2017 को सायंकाल वह अपने हॉस्टल से लगभग 300 मीटर दूर एक रेस्टोरेंट में भोजन के लिए अपने मित्रगण के साथ गया था, किंतु अगले दिन प्रातःकाल 9 बजे उक्त रेस्टोरेंट के पीछे गुजरने वाली रेलवे ट्रैक पर उसका मृत शरीर पाया गया था। मृतक के माता-पिता के काफ़ी प्रयास के बाद संबंधित थाना मंदौर में भारतीय दंड संहिता की धारा 302 के अंतर्गत प्रथम सूचना रिपोर्ट दिनांक उनतीस छः दो हज़ार अठारह को दर्ज किया गया, क्योंकि विश्वविद्यालय प्रशासन ने प्रथम दृष्टया मामले को एक आत्महत्या का मामला मानकर घटना के तत्काल बाद कोई प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज नहीं कराई थी। तदनुसार घटना के तत्काल बाद अपराध अन्वेषण की सामान्य प्रक्रिया भी पूरी नहीं की गई। मृतक के शरीर पर पाए गए चोट मानव वध की ओर संकेत कर रहे थे। पुलिस की लापरवाही को देखते हुए मृतक के पिता ने समुचित अन्वेषण के लिए उच्च न्यायालय में रिट याचिका प्रस्तुत की, जिसमें उच्च न्यायालय ने दिनांक 24 फरवरी 2020 को याची को चुनौती देने का विकल्प प्रदान करते हुए अन्वेषण संस्था को संबंधित न्यायालय में अन्वेषण का परिणाम प्रस्तुत करने का निर्देश दिया। इस निर्देश के बाद भी पुलिस की निष्क्रियता से त्रस्त होकर याची ने यह रिट याचिका प्रस्तुत किया, जिस पर सुनवाई करते हुए उच्चतम न्यायालय की इस पीठ ने दिनांक आठ अगस्त दो हज़ार बीस को निर्देश दिया कि अन्वेषण संस्था दो महीने के भीतर अन्वेषण पूरा करके अंतिम रिपोर्ट इस न्यायालय में प्रस्तुत करे। इसके बाद अन्वेषण अधिकारी ने अतिशीघ्रता में अन्वेषण कार्य पूर्ण करते हुए दिनांक तीन नौ दो हज़ार बीस को एक अंतिम रिपोर्ट प्रस्तुत की, जो पूर्णतः असंतोषजनक और अनेक बिंदुओं पर अपर्याप्त थी। उपर्युक्त पृष्ठभूमि में पक्षों को सुनने के बाद पूर्ण पीठ ने निम्न निर्णय दिए। पैरा। अपने आदेश दिनांक आठ जुलाई दो हज़ार बीस के अनुपालन में प्रस्तुत अंतिम रिपोर्ट दिनांक तीन नौ दो हज़ार बीस का हमने अवलोकन किया, जो यह स्वीकार करता है कि मृतक की मृत्यु एक आपराधिक मानव वध है, किंतु अपराधी कौन थे इसका कोई भी सूत्र नहीं है। कहा गया है कि मृतक ने घटना के दिन दिनांक तीन अगस्त दो हज़ार सत्रह को विश्वविद्यालय परिसर को साय सात बजे अपने अन्य अनेक मित्रों के साथ छोड़ा था और उसके अगली सुबह प्रातः नौ बजे लक्ष्मी गेस्ट हाउस के पीछे रेलवे लाइन पर उसका मृत शरीर पाया गया। मृतक का शव रेलवे लाइन पर समकोण की स्थिति में मुड़ा हुआ था। उसके शरीर पर नौ गंभीर चोटें थी, जो प्रकृति में मृत्यु के पूर्व का था। घटनास्थल पर रक्त का कोई निशान नहीं था, किंतु उसके कपड़ों पर खून लगा था और उसका केवल एक पैर का स्लीपर ही घटनास्थल पर पाया गया। प्रत्युत्तरदाता ने उच्च न्यायालय के समक्ष और इस न्यायालय के भी समक्ष प्रति शपथ पत्र के द्वारा कथन किया है कि मृत्यु प्रकृति में दुर्घटनात्मक है। यदि इसे अंतिम रिपोर्ट के साथ देखा जाए तो यह उसके विपरीत कथन करता है। कोई संदेह नहीं रह जाता कि मृतक पर आक्रमण रेलवे लाइन पर नहीं अपितु कहीं और किया गया था। चूँकि अंतिम रिपोर्ट प्रस्तुत किया जा चुका है, जिसे हम स्वीकार नहीं कर रहे हैं, मामले के तह में जाने के बजाय हम केवल उद्देश्यमूलक प्रश्नों पर विचार करेंगे, जैसा कि याचिका में प्रार्थना की गई है। हम याची के इस तर्क से सहमत हैं कि घटना के तत्काल बाद से समुचित ढंग से अन्वेषण नहीं किया गया और अंतिम रिपोर्ट लगा दिया गया। स्टॉप।